स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे आठ upcoming bikes के बारे में जो ये साल 2024 में भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा फेजर 150। फेजर 150 एक कम्यूटर सेगमेंट की नेक्ड बाइक है जिसकी प्राइसिंग आपको मिलने वाली है एट्टी थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स है वो डिसेंट सा ही है, लेकिन डिसेंट लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही प्यारी लगती है और इसका जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाएगी। तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको इस बाइक में फेस नहीं करना पड़ेगा। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 149 सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। जो बाइक का सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, तो आपको बैक पेन जैसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कंफर्टेबल होकर आप इसको चला लोगे और आप दो लोग आराम से इसमें ट्रैवल कर लोगे। बाइक में आपको मिलता है एनालॉग और डिजिटल का मीटर, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाता है। इसमें आपको यामाहा की यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिलेगी, सामने आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मार्च 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर टू पर आती है Honda C B one twenty five R. C B one twenty five R एक नेक्ड स्पोर्ट्स बाइक है जिसकी प्राइसिंग आपको मिलेगी one lakh ten thousand rupees के तकरीबन। बाइक का जो लुक्स है वो एकदम स्पोर्टी और मस्कुलर सा बनाया गया है, तो देखने में बाइक बहुत ही बढ़िया लगती है। और उसका जो इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी है ओवरऑल आपको यहाँ पर एल ई डीज़ का सेटअप मिलता है, एल ई डी इंडिकेटर्स भी मिलते हैं, तो इनकी जो विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सी सी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको 14.7 bhp की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक का जो सिटिंग पोस्चर वो अपराइट है, तो आपको बैक पेन जैसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा और आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। डुअल चैनल एबीएस आपको यहाँ पर दिया जाएगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि INDIA में कॉस्ट कटिंग करने के लिए यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाए और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये बाइक आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। एक लाख रुपए इस बाइक की कीमत रहेगी। जो बाइक का ओवरऑल लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, देखने में बाइक एकदम स्पोर्टी और एग्रेसिव दिखती है और इसको जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो क्वालिटी है, वो भी आपको टॉप नॉच मिल जाती है, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव सी सी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। डिजिटल मीटर आपको यहाँ पर दिया जाएगा। जो बाइक का सिटिंग पोस्चर है वो भी अपराइट रहेगा। सामने आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आएगी और आपको डुअल डिस्क ब्रेक इस बाइक में मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है Honda C L two fifty. C L two fifty एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी प्राइसिंग आपको मिल सकती है one lakh eighty thousand rupees के तकरीबन। बाइक का जो लुक्स है वो डिसेंट सा ही है, लेकिन डिसेंट लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही शानदार लगती है और इसकी जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है, वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा टू फोर्टी नाइन सी सी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 28 बी एच पी की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। ये बाइक मुझे लगता है कि मेनली वही लोग लेंगे जिनको लॉन्ग टूर करना है या फिर कहीं वादियों या पहाड़ों में लेकर इस बाइक को जाना है। बाइक का जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, एकदम कंफर्टेबल बाइक है, तो किसी भी तरीके का आपको बैक पेन यहाँ पर नहीं होगा। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। डिजिटल मीटर आपको यहाँ पर दिया जाएगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक के साथ आपको ये वाली बाइक मिल जाने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो मार्च 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है Yamaha M T one twenty five. M T one twenty five एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है जिसका भारत में लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बाइक की प्राइसिंग आपको मिल सकती है एक लाख रुपए के तकरीबन और जो बाइक का लुक्स है वो एम टी फिफ्टीन से ही सिमिलर है, बस थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस आपको इस बाइक में मिलेंगे और थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग भी इस बाइक में की जाएगी ताकि सस्ते दाम पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बाइक को ले सकें। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार देखने में बाइक बहुत ही बढ़िया लगती है और जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी जो फंक्शनिंग है वो भी आपको शानदार मिल जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 124 सीसी का single cylinder oil cooled engine जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक का जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है और आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस आपको यहाँ पर मिलेगा, यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी मिलेगी और सॉलिड बिल्ड क्वालिटी आपको इस बाइक में मिल जाने वाली है, तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। बहुत ही मजबूत मटेरियल का यहाँ पर इस बाइक में यूज़ किया गया है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। और अगर बात कर लेते हैं ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो मार्च 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है Honda C B one fifty R. C B one fifty R को इंडियन मार्केट में काफ़ी लोग पसंद करते हैं और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो इस बाइक का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बाइक की एक्सपेक्टेड प्राइसिंग रहेगी one lakh fifty thousand rupees. Bike का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। देखा जाए थोड़ा बहुत रेट्रो टाइप का डिज़ाइन इस बाइक को दिया गया है और इंडियन मार्केट में काफ़ी लोग रेट्रो डिज़ाइन को पसंद भी कर रहे हैं, इसलिए इस बाइक का लुक्स बहुत से लोगों को पसंद आता है। जो बाइक्स के इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी है वो बहुत ही शानदार है, विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी।
बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 149 सीसी का liquid cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 20 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक का जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, तो आपको बैक पेन जैसा कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस दिया जाएगा, फ्रंट में आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको इस बाइक में दिए जाएंगे। फ्रंट में आपको 110 सेक्शन 70 के टायर मिलेगा और पीछे आपको 150 सेक्शन 60 का टायर मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Suzuki G S X R one twenty five. ये एक फुली फेड बाइक है जिसकी प्राइसिंग आपको मिल जाएगी one lakh twenty thousand rupees. Bike का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, देखने में बाइक एकदम स्पोर्टी और मस्कुलर लगती है और उसके जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 125 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको 14.8 bhp की पावर और 12.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डुअल डिस्क ब्रेक मिलेंगे विद सिंगल चैनल एबीएस। सामने आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको स्प्लिट सीट मिलती है तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे और ओवरऑल बहुत ही बढ़िया बाइक यहाँ पर आपको सुजुकी कंपनी देने वाली है 125 सीसी के सेगमेंट में। अब अगर बात कर लेते हैं ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मार्च 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर एट पर आती है एप्रिलिया आर एस वन ट्वेंटी फाइव। ये एक प्रीमियम 125 सीसी की फुली फेड बाइक है जिसकी प्राइसिंग आपको मिलेगी expected one lakh thirty thousand rupees. Bike का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, आप इस बाइक के फ़ैन हो जाओगे और जो उसके इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 124 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको 14.8 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा और यहाँ पर नंबर ऑफ गियर्स आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको dual disc with dual channel ABS दिया जाएगा सेफ्टी के लिए। फ्रंट में आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। और जो ओवरऑल बाइक का सिस्टम है, जो आपको फीचर्स हैं वो भी बहुत ही बढ़िया इस बाइक में ऑफर करवा दिए जाएंगे। और अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन आठ बाइक्स में से आप कौन सी बाइक को अपने लिए लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.